आलू की एक ही तरह की सब्ज़ी खा खा के अगर बोर हो गए हैं तो गाइज़ आज की रेसिपी आप सभी के लिए है। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ अलग ट्राई किया जाए। आलू की तो सब्ज़ी सब कोई बनाता है, सब कोई खाता है। तो नमस्कार, प्रणाम, स्वागत है आपका अपना channel BR UP Vandana kitchen में। तो गाइज़ आज हम बनाने वाले एक न्यू सी रेसिपी जिसके लिए हमें चाहिए होगा आलू। आलू मैंने चार ले लिया, बड़ा साइज़ का मीडियम, उसको ग्रेट कर लेना है। ग्रेट करने के बाद डालेंगे एक बड़ा साइज़ का प्याज और तीन से चार हरी मिर्ची काट के हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और डालेंगे डेढ़ सौ ग्राम बेसन। बेसन को डाल के आलू में अच्छे से मिक्स करना है। इतना मिक्स करना है कि अच्छे से बाइंड हो जाए, आटा के डो में आ जाए ये अच्छे से। आप इसे गूँथेंगे तो बहुत अच्छे से आ जाता है। और तीखेपन के लिए थोड़ा चाहे तो और डाल लें लाल मिर्ची पाउडर। मैंने लाल मिर्ची पाउडर डाला है। लाल मिर्ची पाउडर को डालते हुए सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर सूखा सूखा लगेगा तो बाद में थोड़ा सा हम पानी डालेंगे ताकि अच्छे से ये बाइंड हो जाए। पानी को डालते हुए अच्छे से इसे बाइंड करेंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है फ्रेंड, बस थोड़ा ही डालना है, जितने में ये अच्छे से बाइंड हो जाए। तो गाइस इसे अच्छे से बाइंड कर लेते हैं। देख सकते हैं कितने अच्छे से बाइंड हो चुका है, एकदम आटा जैसा लग गया है, आटा जैसा गूथा जाए तो उस तरह के फॉर्म में आ चुका है फ्रेंड। तो इसी तरह से इसे बाइंड कर लेना है, सेट कर लेना है। उसके बाद से इसका छोटा छोटा बॉल बनाएंगे, बहुत आसानी से बन जाता है। नींबू के आकार के बना ले या उससे छोटा बना ले, आपकी जैसी मर्जी, आपको जैसा मन करे उस साइज का बॉल बना लें। सारा बॉल इसी तरह से बना के हम रेडी कर लेंगे। बहुत आसानी से, बहुत इजीली बनता है और बहुत ही लाजवाब रेसिपी बनने वाली है गाइज। आपको यकीन नहीं आएगा कि आपने ये आलू से बनाया है। आलू के सब्जी भी एक तरह के खा खा के बच्चे भी बोर हो जाते हैं, घर वाले भी बोर हो जाते हैं, हम भी बोर हो जाते हैं। तो इसलिए मैंने कुछ नया बनाया है। तो चलिए मैंने सारा बॉल्स बना लिया है और इधर हम कढ़ाई में डालेंगे ज़रा सा तेल। मैंने 50 ग्राम लमसम तेल डाला है। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मैंने आज इसे सेलो फ्राई किया है। सेलो फ्राई करेंगे तो कुछ ज़्यादा ही हेल्दी होता है। चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। डीप फ्राई करके आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। इसमें टमाटो केचप लगा के ऊपर से सजा के टमाटो केचप से, या हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, या मोमोज वाली चटनी के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। गाइस बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी बन के आता है फ्रेंड। आपको यकीन नहीं होगा कि ये आलू का बॉल्स है। आप आलू का बॉल्स भी बोल सकते हैं, आलू का कोफ्ता भी बोल सकते हैं, आलू करी भी बोल सकते हैं फ्रेंड। आपको जो इच्छा है आपकी।
वो इसका नाम दे गाइस। तो चलिए वीडियो को स्किप बिल्कुल ना कीजिएगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, पूरा पूरा वॉच कीजिएगा। तो अपना बॉल सेक लेते हैं, चारों साइड से इसे घुमा घुमा के गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भून लेना है। मीडियम टू लो पे भूनेंगे गाय, नहीं तो क्या होगा कि ऊपर का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाता है। तो इस बात का ख्याल रखिएगा, गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करना है, भूनना है। तो हमारे सारे बॉल्स भून के हो गए हैं रेडी गाइस। तो इसे एक थाली में निकाल लेंगे। थाली में निकालने के बाद उसी तेल में हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। देख सकते हैं जीरा जब चटकने लगेगा तो चार से पाँच हम डालेंगे सूखी मिर्ची। चाहे तो आप हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं, आप जो खाते हैं वो डाल लें। मैंने डाला है सूखी मिर्ची। सूखी मिर्ची से सब्जी का टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है, थोड़ा अलग हटके आता है। जब हमारा मिर्ची भून जाएगा तो इसमें डालेंगे दो बड़ा साइज का प्याज बारीक काट के डाल लें। और प्याज जब तक भुनेगा तब तक अपने मसाले रेडी कर लेंगे। तो मसालों के लिए लिया मैंने आधा कप दही, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च और ले लिया मैंने चिकन मीट मसाला, एक चम्मच होगा। इन सभी मसालों को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे और डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक को डालते हुए गाइस अच्छे से दही को फेंट लेना है ताकि मसाले हमारे अच्छे से फूल जाए दही में और अपना जो सत्व है छोड़ दें, अपना फ्लेवर छोड़ दें। तो इसे मिक्स करके रखेंगे साइड। इधर प्याज भी भुन चुका है हमारा। इसमें डालेंगे एक से दो बड़ा साइज का टमाटर काट के और अच्छे से मिक्स करके इसे ढक के गलने के लिए छोड़ेंगे। जब तक हमारा प्याज टमाटर गल जाता है तब तक इधर मसाला भी हमारा सेट हो जाएगा। तो देख सकते हैं हमारा टमाटर और प्याज दोनों साथ साथ भुन रहा है। तो इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो पेस्ट डालने चाहे तो इसे कूट के डाल सकते हैं। इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। मैंने अदरक लहसुन पहले नहीं डाला क्योंकि जो लहसुन है कढ़ाई में चिपकने लगता है, जलने लगता है, इसलिए हम इसे बाद में डालेंगे। तो हमारा अदरक लहसुन भी देख सकते हैं भून चुका है। अब डालेंगे हम अपने मसाले, जो दही में हमने मसाले पीट के रखा था ना फ्रेंड, बस वही मसाले डालेंगे हम। तो मसालों को डाल के थोड़ा सा पानी डालेंगे, जो दही और मसाला लगा है कटोरे में, तो उसे खंगाल के बस उतना ही पानी डालना है। पानी मसाले डाल के पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। और मसालों को तेल छोड़ने तक पकाना है फ्रेंड, जब तक कि मसालों से अच्छी सी खुशबू ना आ जाए और मसाले अपना सारा तेल रिलीज ना कर दे तब तक इसे पकाएंगे। इसे ढक कर पकाएंगे ताकि सारा खुशबू इसके मसालों को तेल छोड़ने तक पका लेना है फ्रेंड। तो देख सकते हैं हमारे मसाले भून भी रहे हैं, तेल भी रिलीज कर रहे हैं। तो गाइज अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा।
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन के घंटे को भी प्रेस कर लीजिएगा गाइस, ताकि इस तरह की जब भी कोई वीडियो अपलोड हो तो हर वीडियो का नोटिफिकेशन जाए आपके पास और उस वीडियो का आप लुत्फ उठा सके गाइस। तो वैसे ही बने रहिए वीडियो पे अंत तक। तो गाइस हमारे मसाले भून चुके हैं, इसमें मैंने डाल दिया है पानी। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, पानी आप अपने हिसाब से रखें। और पानी को डालते हुए मसालों में अच्छे से मिक्स करेंगे और उसे ढक के बॉयल आने देंगे मसालों में। जब उबाल आने लगेगा तो हम डालेंगे इसमें अपना आलू का बॉल्स, जो हमने बॉल्स तल के रखा था। बॉल्स को चाहे तो सेलो फ्राई भी कर सकते हैं या स्टीम भी कर सकते हैं। स्टीम करेंगे तो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा गाइस, आपकी जैसी इच्छा जैसे बनाना चाहें। तो ये बॉल्स को डाल के पाँच सात मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे ताकि जो ग्रेवी है, मसाला है, एब्जॉर्ब कर ले। बॉल्स में अंदर तक अपना मसाला चला जाए, इसका फ्लेवर चला जाए मसाला में, अच्छे से बॉल्स गल जाए। तब तक इसे पकाना है और ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी भी हो जाए। इस रेसिपी को चावल पराठा पूड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं फ्रेंड। ये बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब है। एक बार आप बना के इस तरह से ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आज का मेरे यहाँ ये रेसिपी कैसा लगा आप लोगों को। अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। एक लाइक एक कमेंट तो बनता है गाइस। वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत लगता है और आप लोग देखते नहीं हो तो मेरी हिम्मत टूट जाती है, डिमोटिवेट हो जाते हो। अगर आप लोग देखते हो, कमेंट करते हो तो मैं और ही उत्साह के साथ वीडियो बनाने की कोशिश करती हूँ गाइस। तो चलिए हमारी सब्जी बनके हो गई है रेडी। इसे आलू का कोफ्ता बोल सकते हैं, आलू कड़ी बोल सकते हैं आप, या आलू बॉल्स बोल सकते हैं। तो इसे प्लेट में हम लगा लेंगे। गर्मा गर्म आप चावल के साथ सर्व करिए, रोटी के साथ सर्व कीजिए, आप डिनर में बनाइए, दोस्तों को खिलाइए, अपने फैमिली को खिलाइए, आप मेहमानों को बना के खिलाइए, एकदम खुश हो जाएंगे। उनको यकीन ही नहीं आएगा कि आलू से बनाया है आपने। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी बन के आएगा गाइस। एक बार ट्राई करके अवश्य देखिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा, आपके सारे मेहमान खुश हो जाएंगे। जब आपको आ, कोई समझ में नहीं आए कि क्या सब्जी बनाना है, सिर्फ आलू ही बचा हो घर में, तो आप इस तरह से बना के इस रेसिपी का ट्राई कर सकते हैं और अपने फैमिली को खिला सकते हैं। तो गाइस बने रहिए वीडियो को लास्ट तक ऐसे ही। तो फिर मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार, टेक केयर, अपना ख्याल।